जंगल में एक शेर रहता था, जो खुद से कभी शिकार नहीं करता, हमेशा दूसरों का शिकार छीन कर खाता था एक दिन की बात है, शेर बेठा सोच रहा था, आज पेट कैसे भरा जाय, इसका शिकार छीनू, तभी वहां चीता आता है तुम हमेशा दूसरों का शिकार क्यों छीनते हो, तुम में हम सबसे ज्यादा ताकत है, फिर भी तुम बैठे बैठे खाते हो। चीता की बात सुनकर शेर खड़क गया, और गुस्से में उठकर बोला, बात तो तुमने ठीक कही, आज से मैं भी शिकार करके ही पेट भरा करूंगा। और फिर शेर चीता पर जपट पड़ा, ये चीता अपनी जान बचा कर वहां से भागने लगा, शेर भी इसके पीछे दोड़ने लगा, आखिर में शेर ने चीते को मार कर खा दिया, कहाने की सीख, दूसरों को ज़्यान और ध्यान देना, खुद पर भारी पड़ सकता है। झाल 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 झालाए ये लगा झाल झालए झाल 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 शेर पड़िशंगे लगा, वहान तो जव़ाद खाया झाल झालत तूब होगा कर अज़ा है।